Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and welcome to JavaScript in 100 days. जी हाँ गाइस, तो आज है हमारा 21st day and I am super excited कि आज हम फाइनली देखने जा रहे हैं कुछ ऐसा क्वेश्चन जो कि हमने बचपन में मैथ्स में पढ़ी थी। You know guys, जब भी हम ट्वेल्थ पास करके you know college में जाते हैं देन जॉब फाइंड आउट करने जाते हैं, हमें ऐसी फील आती है कि यार हमने मैथ्स पढ़ लिया बचपन में, लेकिन क्या काम, स्कूल में जो पढ़ा उसका क्या काम। तो फाइनली वो जो एक डाउट था वो आज क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बचपन में हमने जो mean, mode and then median जो हमने पढ़ा था गाइस, तो वो आज मैं इस वीडियो में आपको सॉल्व करके बताने वाला हूँ। So today we will solve mean, tomorrow will be median and then day after tomorrow guys हम मोड को दे-, देखने वाले हैं, ठीक है। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। एंड फाइनली मेरा घर का जो इंटीरियर वो कंप्लीट हो चुका है। तो I guess कल परसों या तरसों से गाइस मैं लाइक रेगुलर जैसे मैं नॉर्मली बनाता हूँ वैसे मैं स्टार्ट हो जाऊँगा, ठीक है। और गाइस तो बिना किसी देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है व्हाट इज़ मीन। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो गाइस, मीन का सिंपल मतलब होता है, uh, is the average of a set of numbers. तो कोई भी सेट ऑफ नंबर्स अगर आपको दिया जाए तो उसका जो एवरेज है, है ना, उसको हम मीन बोलते हैं। और the numeric value that represents the centre of a collection of a numbers, या कोई तो एक ऐसी न्यूमेरिक वैल्यू जो रिप्रेजेंट कर रहा है एकदम सेंटर पॉइंट को, ठीक है। तो I hope कहीं ना कहीं अब आप एक चीज़ यहाँ पे बहुत अच्छे से रिलेट कर पा रहे हो, एंड that is कि मीन का कहीं ना कहीं मतलब होता है to find out an average. And मैंने आपको ऑलरेडी बताया जब भी बात आती है सिंगल वैल्यू की तो गाइस आंख बंद करके दिमाग को एकदम लाइक यूं चुटकी में आपको बोलना okay we need to do something special and that something special is reduce method in our JavaScript. And already हम देख सकते हैं कि पहले से ही जो हमें आर्गूमेंट पास किया गया है वो पहले से ही हमारे पास क्या है, एक एरे में है। तो गाइस I guess ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं। So now it's awesome opportunity for you guys to explore. So अभी के अभी कर लीजिए आप वीडियो को पॉज एंड खुद से ट्राई कीजिए कि आप कैसे मीन को फाइंड आउट कर सकते हो। सो आई होप गाइस आपने एटलीस्ट ट्राई कर लिया होगा। तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे। सो गाइस आप देख सकते हो we have a constant and that is the input array में contain, uh, positive and a negative integer, ठीक है। पॉजिटिव या तो नेगेटिव इंटीजर वो कंटेन कर सकता है। The input array may be empty, वो एम्प्टी भी हो सकता है, एंड इन केस अगर वो एम्प्टी होता है then the function should return a zero value. Alright guys, तो आई होप आप समझ गए होंगे। लेट्स डू इट, है ना। सो, मेरे हिसाब से तो ये, अ, एकदम बेसिक सिंपल सा होना चाहिए, क्योंकि अगर आपको रिड्यूस मेथड आता है देन, एंड हम बहुत बार ऐसे एवरेज फाइंड आउट कर चुके हैं। एंड हाँ, उससे पहले बताना चाहूँगा गाइस, मैं वर्ल्ड पे JavaScript कोर्स अपलोड कर चुका हूँ, अभी तक चेकआउट नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो back to our problem. So let's, uh, define of, uh, function सबसे पहले, you know. So calculate mean ऐसे कर लेता हूँ एंड या ठीक है, हम एक आर्गूमेंट पास करें तो मैं उसको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेता हूँ, ठीक है, एज एन पैरामीटर। चलो ठीक है, तो सबसे पहले लेट्स टैकल कि अगर इन केस हमारा एरे एम्प्टी होता है we need to return zero value, ठीक है। सो इफ अगर मेरा ये एरे का जो लेंथ है, ठीक है, अगर ये ट्रिपल इक्वल टू जीरो है मतलब वो एम्प्टी है, है ना, चाहे स्पेस हो चाहे जो भी हो, अपने को मतलब ही नहीं है। अब it should, uh, return your zero, या तो फॉल्स वैल्यू लिख दीजिए, you know false value by default zero ही तो रिटर्न करेगा, है ना। Now we need to find the average, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, let sum will be equal to, guys देखो ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है, We need to go with the reduce method, and if you don't know what is reduce method in JavaScript then you can check out this video right now. आपको आइडिया आ जाएगा, प्लीज़ देख लीजिए, आपको बहुत ही ज़्यादा मजा आने वाला है। मैप, फिल्टर, रिड्यूस, ये तीन ऐसे मेथड है जो आपको आना ही चाहिए, नो मैटर व्हाट. इंटरव्यू में एकदम पूछते हैं, ठीक है। सो, एक स्पेशल बात है कि वी हैव एक्यूमुलेटर जहाँ पे चीज़ें जमा होती रहती है, एंड दूसरा तो नॉर्मल फिर वही है आपका करंट एलिमेंट, इंडेक्स जो भी है वो सब, है ना। सो, इस तरीके से चल देता हूँ, बाहर चलते हैं। अब देखो मैं ना सिंगल लाइन में लिखने वाला हूँ, जहाँ पे मैं लिख दूंगा एक्यूमुलेटर प्लस मेरा जो करंट एलिमेंट होगा, खत्म। मेरे को इससे क्या मिलने वाला है, सम मिलने वाला है। तो कहीं ना कहीं आप ये समझ सकते हो कि ये आज इस एक प्रोग्राम में हम दो चीज़ देख रहे हैं, that is how to find the sum of an array, right, sum of an numbers या इंटीजर्स। दूसरा सम मिल गया, देन उसके बाद हम एवरेज कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये सम है, एंड देन ये जो जीरो में लिख रहा हूँ बेसिकली मेरा जो एक्यूमुलेटर है उसकी जो इनिशियल वैल्यू वो मैंने डिफाइन कर दी, एंड दैट इज जीरो, ठीक है। So now it will be like zero plus one जो भी उसका आएगा यू नो एडिशन करके, then that number will be add with two number, फिर उसका जो एडिशन आएगा उसको थ्री से प्लस हो जाएगा, तो ऐसे करता जाएगा ये। तो इससे मुझे क्या होगा, इससे मुझे मिलने वाला है सम ऑफ दैट नंबर, ठीक है। सो मैं कंट्रोल एस सेव करता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ। So it will be like fifteen, sixty, zero and then zero, perfect, you know. अगर आप इस पर्टिकुलर इंटीजर्स को सम करते then five plus one, sorry five plus four will be nine and then one will be ten, three will be thirteen, two fifteen, तो पंद्रह आए ना, ये तीस और बीस, पचास, दस, साठ। तो अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, so we have a fifteen and then sixty and remaining two हमें जीरो मिल रहा है क्योंकि माइनस वन प्लस वन। अब माइनस मतलब मैंने आपको एक टॉफ़ी दी, आपने मुझे एक टॉफ़ी दे दी, खत्म, कुछ बचा ही नहीं आपके पास। आपके पास वो जीरो का जीरो ही रहेगा। खाली कहने के लिए ये होगा कि मैंने आपको टॉफ़ी दी थी, याद है, बट आपने तो मुझे रिटर्न कर ही दिया था उसी समय ऑन द स्पॉट, तो आपके पास कुछ रहा ही नहीं। So that's why it's a zero and then अब एम टी है तो वो तो जीरो हो गई, तो ये यहाँ पे टैकल हो चुका है। नाउ हमें सम मिल गया। Now how to find the average, average कैसे फाइंड आउट करते हैं? तो एवरेज, एवरेज भी क्या बोलना, अब हम बोलेंगे मीन कैसे फाइंड आउट करना है, क्योंकि बचपन में हमने मीन मोड मीडियन पढ़ा था, तो हम मीन कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। मीन का सिंपल फंडा क्या रहता है पता है, एवरेज ही है वो एक प्रकार से, है ना। और एवरेज कभी भी अगर आपको फाइंड आउट करना रहा तो जो भी आपका टोटल नंबर होगा divided by total number of elements जिसको आपने सम करके वो निकाला नंबर, ठीक है। In our case like we have a total five elements over here. अब मुझे पांच एलिमेंट है बोल के तो नहीं आइडिया, अब क्योंकि सेकंड पार्ट में वी हैव ओनली थ्री, तो मैं यहाँ पे ना तो फाइव लिख सकता हूँ ना मैं यहाँ पे थ्री लिख सकता हूँ, मुझे कुछ तो भी चाहिए। So what we can do, हमारा जो भी ये पैरामीटर था मैं बोल दूंगा भाई तेरा जो भी लेंथ होगा खत्म, दिस इज इट। तो अब जो भी लेंथ होगा divided by the sum it will give us क्या, एवरेज। सिंपल, बेसिकली क्या बोलेंगे हम, मीन हमें मिल गया यहाँ पे, ठीक है। So three two one and boom guys, it's सॉरी इसको मैं क्लीन कर देता हूँ। एंड या इट्स अ फिफ्टीन का तीन, साठ का बीस, बाकी ज़ीरो ज़ीरो। वो आपको डबल डबल दिख रहा है क्योंकि अब मैं इसको हटा देता हूँ। मैंने कंसोल डॉट लॉग हटा दी। अब मैं अगर यहाँ चलता हूँ सो बूम गाइस सी अब आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि हमें आ गया है three twenty zero and then zero, बराबर आउटपुट वही मुझे मिलना था। So yeah guys this is it. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, जहाँ मैंने आपको दिखाया how to find mean in our JavaScript, ठीक है। तो फाइनली अच्छा लग रहा होगा आपको ये देख के कि बचपन में हमने जो मैथ्स पढ़ी थी वो फाइनली यहाँ पे काम आ रहा है। अब कल हम देखेंगे मीडियन एंड देन हम देखेंगे मोड, एंड आगे बहुत मज़ा आने वाला है क्योंकि फाइनली मेरा इंटीरियर काम खत्म हो गया, तो मैं आराम से बैठ के अपने सिस्टम पे काम कर सकता हूँ। अभी आप बिलीव नहीं करोगे मैं कैसे काम करूँगा। इस बिस्तर पे एक पता नहीं कहाँ क्या पड़ा हुआ है, मैं बहुत ऑकवर्ड पोजीशन पे बैठ के वीडियो बना रहा हूँ, बट जो भी वीडियो बनाना मस्ट है, you know hundred days non stop. तो आई होप गाइस आप मेरा ये जो uh, क्या कह सकते हो गाइस, मेरी ये जो मेहनत है आप उसको देख के आपको अच्छा लगता होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भर भर के शेयर कर दीजिएगा। एंड हमारा नेक्स्ट टारगेट है वन मिलियन सब्सक्राइबर, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं अब आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.